Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. काफ़ी समय के बाद यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग से कुछ अच्छी खबर निकल कर आ रही है, नहीं तो पिछले कुछ महीनों से लगातार नेगेटिव खबरें ही आ रही थी। आज अच्छी खबर निकल कर आई है, यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग को बहुत ही जल्द अध्यक्ष मिलने जा रहे हैं। कल यानी 25 अगस्त को शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष पद के लिए इंटरव्यू होगा। बहुत सारे आवेदन आए थे, तो उन आवेदन के आधार पर छंटनी वगैरह करके कल इंटरव्यू इसका होना है और इंटरव्यू के बाद फिर फाइनल रिजल्ट आएगा और फिर अध्यक्ष मिल जाएंगे नए आयोग को। तो इस समय यूपी सरकार भर्तियों को लेकर काफ़ी बैकफुट पर है। उनहत्तर हज़ार आरक्षण मामले में काफ़ी सरकार की किरकिरी हो रही है। इसी बीच सरकार कुछ काम करके अपने छवि को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। शिक्षा सेवा चयन आयोग का मामला काफ़ी समय से लटका हुआ था और नए अध्यक्ष के बिना सभी काम रुके हुए थे, चाहे वो लंबित परीक्षाएं हों, नए विज्ञापन को लेकर काम हो, अधियाचन को लेकर कोई नोटिफिकेशन हो, कुछ भी नहीं हो पा रहा था क्योंकि अध्यक्ष ही नहीं थे। तो आप ये अपडेट देख सकते हैं। शिक्षा सेवा चयन आयोग को जल्द मिल जाएंगे मुखिया। 25 को साक्षात्कार होना है। इसके बाद शिक्षकों के चयन में आएगी तेजी। अध्यक्ष की नियुक्ति न हो पाने से शिक्षकों की चयन प्रक्रिया शुरू नहीं हो पा रही थी। इस आयोग का गठन बेसिक, माध्यमिक, उच्च व तकनीकी शिक्षा में शिक्षकों के चयन के लिए किया गया है। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित चयन कमेटी की संस्तुति पर मुख्यमंत्री द्वारा अध्यक्ष की नियुक्ति की जाएगी। अध्यक्ष पद के लिए लगभग 60 आवेदन आए हैं। मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह के लोक भवन स्थित कार्यालय में रविवार को साक्षात्कार होना है। इसमें अपर मुख्य सचिव माध्यमिक शिक्षा दीपक कुमार, प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा एमपी अग्रवाल और प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा एम के एस सुंदरम होंगे। तो कल फाइनली ये साक्षात्कार होगा। देखना होगा कितना जल्दी रिजल्ट ये निकालते हैं। उसके बाद फिर मुख्यमंत्री इस पर फाइनल साइन करते हैं और अध्यक्ष मिल जाते हैं नए आयोग को। अब पूरी उम्मीद हो गई है कि अगले माह सितंबर तक अध्यक्ष आ जाएंगे नए आयोग में। उसके बाद भर्तियों को लेकर कार्रवाई शुरू होगी। सबसे पहले एग्जाम कैलेंडर आएगा, जैसी सूचना निकल कर आ रही है। एग्जाम कैलेंडर में 2022 टीजीटी पीजीटी परीक्षा तारीखों के बारे में इंफॉर्मेशन होगी। 2022 की असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा के बारे में जानकारी होगी। जब ये दोनों परीक्षाएं हो जाएंगी उसके बाद ही किसी नई भर्ती पर, नए विज्ञापन पर शिक्षा सेवा चयन आयोग काम करेगा। तो अभी लंबित परीक्षाओं को ही कराना सरकार की प्रमुखता है। देखना होगा कल के साक्षात्कार के बाद कितनी जल्दी नियुक्ति हो पाती है। दोनों लंबित परीक्षाएं तो इस साल हो पाने की संभावना नहीं है। यदि पहले 2022 की असिस्टेंट प्रोफेसर हो गई नवंबर दिसंबर तक, तो टीजीटी पीजीटी अगले साल ही होगा और इसी के चांसेस भी हैं। इसी की खबर भी आ रही है कि पहले असिस्टेंट प्रोफेसर वाली परीक्षा होगी क्योंकि उसमें अभ्यर्थी कम है। नए आयोग को पहले एक छोटी परीक्षा कराने का एक्सपीरियंस हो जाएगा और फिर 2022 वाली टीजीटी पीजीटी होगी जिसमें साढ़े तेरह लाख के आसपास अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी प्रकार की ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching.